Hello friends, welcome to Holiday Foodz. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी। इसे आज हम कच्चे चावल, आलू और कुछ सब्जियां मिलाकर बनाएंगे। यह बहुत ही आसानी से बन जाती है और इसे बनाने में सिर्फ 10 मिनट लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने दो कप चावल को रात भर के लिए भिगो के रख लिया था। आप इसे केवल दो घंटे भिगो के रख सकते हैं। आप इसके लिए कोई भी चावल ले सकते हैं। अब हम चावल को ग्राइंडर जार में डाल देंगे। इसमें एक गिलास पानी डालेंगे। अब हम इसे ग्राइंड करके इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए, इसे हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसमें दो उबले हुए आलू को मैश करके डालेंगे। आलू डालने के बाद हम इसे फिर से थोड़ी देर के लिए ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लेंगे। देखिए, इसे हमने ग्राइंड कर लिया है। बेटर बिल्कुल इस तरह का होना चाहिए। अब हम बेटर को एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम इसमें दो medium size की बारीक कटी हुई टमाटर डालेंगे। एक medium size का बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डालेंगे। दो medium size की बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। दो कद्दूकस किए हुए गाजर डालेंगे। उसके बाद हम इसमें दो टेबलस्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ कड़ी पत्ता एक टेबलस्पून डालेंगे। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। एक टीस्पून बारीक कटा हुआ जिंजर डालेंगे। एक टीस्पून बारीक कटा हुआ गार्लिक डालेंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून Red Chilli flakes डालेंगे। Half teaspoon black pepper powder डालेंगे। वन टीस्पून नमक डालेंगे। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें अपने पसंद के अनुसार और भी सब्जियां डाल सकते हैं या फिर आप इसे सिंपल प्याज, टमाटर और हरी मिर्च डालकर भी बना सकते हैं। देखिए, हमने बैटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है।
अब हम इसमें एक पैकेट इनो डालेंगे। इनो को एक्टिवेट करने के लिए हम इसमें एक टीस्पून पानी डालेंगे। अब हम इसे फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप इनो की जगह पर बेकिंग सोडा हाफ टी स्पून ले सकते हैं। अब हम एक तवा लेंगे और उसमें एक टीस्पून तेल डालेंगे। ब्रश की हेल्प से हम इसे स्प्रेड कर लेंगे। अब हम इसमें बैटर को डालेंगे और उसे इस तरह से फैला लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर हम दो मिनट के लिए पकने देंगे। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। अब हम इसे पलट लेंगे और इसे फिर से दो मिनट मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे। इसे हम एक बार फिर से पलटकर अच्छी तरह से सेक लेंगे। देखिए इसमें कितनी अच्छी तरह से गोल्डन कलर आया है और ये कितनी अच्छी तरह से पका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। सेम इसी तरह से हम बाकी के बचे बैटर का भी चीला बना लेंगे। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं। बच्चे सब्ज़ी खाने से इनकार करते हैं, लेकिन अगर आप इस तरह से बना के दीजिएगा तो वो सारी सब्ज़ी खा लेंगे। सुबह में बहुत सारे काम होते हैं, इसीलिए आप चावल को रात में ही भिगो के रख दीजिएगा और सब्जियों को काट के रख लीजिएगा तो ये बहुत ही आसानी से दस मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। इसे आप अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। ये बहुत ही सिंपल है बनाने में और बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगता है। ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आता है। अगर आप इस रेसिपी को एक बार बना लीजिएगा तो आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिएगा और वीडियो के नीचे जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है उसे दबा दीजिएगा और उसके बगल में जो घंटी का निशान है उसे भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सही समय पर मिल जाए। देखिए ये दूसरा वाला भी बनकर तैयार है, इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
आप इस रेसिपी को किसी भी चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। हम यहाँ इस रेसिपी को टोमेटो सॉस और चना दाल की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। देखिए, बनकर तैयार है हमारा टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।